तो जैसा कि आप सभी जान रहे हैं, यहाँ पे जो विश्वविद्यालय है नर्सिंग की, वहाँ की जो क्वेश्चन पेपर जो है लीक हुए, उसकी वजह से बीएससी नर्सिंग के एग्ज़ाम जो है पोस्टपोन या कैंसिल हुए हैं। तो यहाँ पे इनका जल्द से जल्द और नया टाइम टेबल आने वाला है। तो आज के न्यूज़ में बहुत तेज़ी से सारे न्यूज़ में ये न्यूज़ सुनने को मिल रहा है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि बीएससी नर्सिंग द्वितीय वर्ष का है पर्चा FIR करना कराने की तैयारी, विश्वविद्यालय के गोपनीय समेत जिम्मेदार की मिली भगत की आशंका। तो यहाँ पे बहुत जल्दी ही पता चल जाएगी, जांच जारी है अभी कि कौन मिला हुआ था इसमें, कौन पेपर को लीक कराने के लिए जिम्मेदार है और लीक कहाँ से हो रही है, ये सब की जा, जांच जारी है। तो बहुत जल्दी आपको मिल पता चल जाएगा कि आखिर पेपर लीक कहाँ से हो रही है। और यहाँ पे जो है कल जो बच्चे हैं नौ बजे से जिनका एग्ज़ाम था फार्मा पैथोजेनेटिक्स की, वो एग्ज़ाम हॉल में बैठ चुके थे, उनको आंसर शीट दे दिया गया था। उनका जो है मतलब उन लोगों ने अपना रोल नंबर वगैरह सारा चीज़ फिलअप कर लिया था। ऐसे में जितने भी स्टूडेंट्स कल नौ बजे एग्ज़ाम दिलाने के लिए बैठे थे उतने आंसर शीट वेस्ट हो जाएंगे, इसे और डबल खर्चा है। तो सभी परीक्षाएं को स्थगित कर दिए गए हैं बीएससी नर्सिंग के साथ में, वही एमएससी और पोस्ट बेसिक बीएससी नर्सिंग के कंटिन्यू बने रहेंगे usi date पे ही। तो यहाँ पे आप लोगों को पता ही है कि आ, मैंने पिछले वीडियो में भी बताया हुआ है, उत्तर पुस्तिका यहाँ पे देखिए कि विश्वविद्यालय प्रबंधन को आशंका है कि अन्य विषयों के भी पर्चे लीक हो सकते हैं, लिहाजा इसलिए ही सभी जो बीएससी नर्सिंग के हैं सबको रद्द कर दिया गया है। अभी छत्तीसगढ़ के आठ सरकारी और पंचानवे निजी नर्सिंग कॉलेज में बीएससी नर्सिंग को चार हज़ार छः सौ सीटें हैं। ठीक है, उत्तर पुस्तिका हो गई खराब। बीएससी नर्सिंग की परीक्षा सुबह नौ बजे से शुरू होनी थी। परीक्षार्थी उत्तर पुस्तिका में डाटा भर रहे थे, दस मिनट के भीतर परीक्षा रद्द होने से यह खराब हो गई। तो यहाँ पे इतने स्टूडेंट्स ने अपना रोल नंबर वगैरह अपना पूरा डिटेल भर डाला था क्वेश्चन शीट में। और ये जो पेपर देख रहे हैं आप लोग, ये फार्मा पैथोजेनेटिक्स की ही है, सेकेंड ईयर की। और दिखा देते हैं सारे न्यूज़ में आज तो यही ही छा गया है पूरा कि बीएससी नर्सिंग का पर्चा लीक, परीक्षा रद्द। और ये पूरा रायपुर का नवभारत न्यूज़पेपर है, इसमें भी वही लिखा हुआ है। यहाँ पे देखते हैं कि आखिर लिखा क्या है। जांच अधिकारी में विश्वविद्यालय द्वारा नियुक्त स्थानीय परीक्षा पर्यवेक्षक सहित जिला प्रशासन से डिप्टी कलेक्टर, अतिरिक्त पुलिस अधीक्षक या यथोचित अधिकारी को शामिल किया जाना उचित होगा। दोषी परीक्षा केंद्र पर कड़ी कार्यवाही की जाएगी। तो यहाँ पे जो है पुलिस के साथ साथ कलेक्टर सभी इस मतलब खोज में लग चुके हैं कि आखिर परीक्षा कहाँ से लीक हो रही थी और कौन इसके जिम्मेदार हैं, वो सबको पता चलने के बाद कड़ी से कड़ी क्या कार्रवाई की जाएगी उन लोगों के लिए वो देखना है अब। तो यहाँ पे लीक बीएससी नर्सिंग की पूरी परीक्षाएं स्थगित, चालीस हज़ार विद्यार्थी चौथी बार परीक्षा से बन चुके। ठीक है, कोरोना काल में जैसे तैसे तो परीक्षा हो ही रही थी, वहीं बहुत ही गलत बात है यार, इतने सालों में एक तो एग्ज़ाम हो रहा था और ऐसे पेपर लीक करके बच्चों को और, और पूरा टाइम वेस्ट ही करा रहे हैं। पता नहीं नया टाइम टेबल कितने दिनों में लाएंगे। बोला गया है कि ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री तक यहाँ पे न्यू टाइम टेबल लाया जाएगा। ये देखिए, आज ट्वेंटी थ्री को परीक्षा, बीएससी नर्सिंग सेकेंड ईयर को पर्चा लीक। तो यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं कि आ, मतलब तेईस को परीक्षा, बीएससी नर्सिंग सेकेंड ईयर का पर्चा लीक, परीक्षा रद्द। तो यहाँ पे ये बोला गया है कि ट्वेंटी थ्री अगस्त तक, ट्वेंटी टू को तो संडे है और रक्षाबंधन भी है, और अभी जो ट्वेंटी वन है आज, तो आज सैटरडे है, और यहाँ पे ट्वेंटी थ्री सोमवार तक के अगला एक्शन बता दिया जाएगा कि पेपर कब होनी है। तो अगर ट्वेंटी थ्री को नहीं बताया जाता है, यूनिवर्सिटी के साइड से कुछ एक्शन नहीं लिया जाता है, तो यहाँ पे देखिए बच्चे लोग क्या करने वाले हैं अब। तो वो लिस्ट मैं आ, मैं दूसरे वीडियो पे दिखा देती हूँ कि आखिर बच्चे क्या करने वाले हैं अगर ट्वेंटी थ्री को यूनिवर्सिटी अपना मतलब फ़ैसला नहीं लेगी कि नेक्स्ट एग्ज़ाम कब है या किस मोड पे होनी है या और क्या कार्यवाही की जाएगी, और जहाँ से पेपर लीक हुआ है वो सब पता चला है कि नहीं चला, क्योंकि इसको पता चलने में ज़्यादा टाइम नहीं लगना चाहिए। ये बहुत बड़ी न्यूज़ है सभी के लिए। और नर्सिंग फील्ड में साथ साथ जो प्रोफेशनल नर्सिंग कोर्स है, मेडिकल फील्ड में, आयुष यूनिवर्सिटी में ऐसे पेपर लीक होने वाला पहली बार हुआ है, तो इसकी उम्मीद तो थी ही नहीं किसी को भी, बट ऐसा कुछ हो जाएगा किसी ने सोचा भी नहीं था। तो देखते हैं ट्वेंटी थ्री को टाइम टेबल देते हैं कि नहीं, और टाइम टेबल नहीं आने पे स्टूडेंट क्या एक्शन लेने वाले हैं उसका वीडियो आप नेक्स्ट में देखिए कि स्टूडेंट आखिर क्या करने वाले हैं। ठीक है, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए bye bye, wish you all the best and good luck.